ये जन आक्रोश यात्रा ये खाली बावती जंदा पार्टी के लिए नहीं है राजस्थान के अंदर एक बार फिर से कॉंग्रेस और बीजेपी आमने सामने आने वाले हैं दरसल जैसे जैसे भारत जोडो यात्रा राजस्थान के करीब पहुंच रही है तो वहीं बीजेपी ने भी जनाक्रोश यात्रा को हरी जंडी दिखा दी है प्रश्थान के लिए कर रहे हो यह स्वाभाविक है कि वो हम लोगों से यह प्रश्थ पूछेंगी आप सबको मालूम है कि जिस पार्टी को जिताकर जनता सरकार में बठाती है तो उनसे उनको बहुत आशा भी होती है उनसे कुछ आकांगशा है अपनी कुछ की आकांगशा में बुलाने की कोशिश भी उनके अंदर है वो चाहते हैं कि आगे चलके हमारा स्वाभी माल उसकी रक्षा हमारी सरकार करेगी वो चाहते हैं कि एक शांति पूरो वातावरण हमारे प्रदेश के अंदर फैलेगा जिसकी वजह से हमारा आगे चलके प्रदेश सम्रिध होगा ये सोच करके जनता किसी पार्टी को जिता के उसको सरकार देती है हमने तो ऐसा करने के अपने समय में कोशिश की थी लेकिन ये इस प्रदेश का दुर्भाग्य है ये बहुत बड़ा दुर्भाग्य है कि पिछले साथ चार साल के अंदर जो सरकार सक्ता परकाबिज है यहाँ उसने तो पहले दिन से ही अपनी विश्वस नियता को खूने का काम किया क्योंकि इस कॉंग्रेस ने जब अपसी सरकार बनाई तो जासले के उपर ही अपनी सरकार बनाने का काम किया कितने सारे वादे किये सबको आपने भी उन वादों को सना उन वादों को क्या हुआ उन वादों को क्या हुआ और आप तो इन वादों को छोड़िये मैं तो यह कहना चाहूंगी आप लोगों को कि जूट बोड़कर जो भी सत्ता अपनाता है उसको आगे चलकर दुख पाना ही पड़ेगा और इससे आहज हमारी जो जन्ता है उसने पांच मेने के अंदर ही इस सरकार को बता दिया जब उसने पचीस की पचीस सीटों को जिता कर मोदी जी के जोली में डालने का काम किया यह कोई छोटा गोटा काम नहीं था यहाँ यहाँ कोई जीता परमतु वहाँ उन्होंने दिखा दिया कि पांच मेने के अंदर ही हम लोगों को इनके उपर विश्वास नहीं है मानने मोदी जी के नेत्रितु में पचीस कमल हमारे खिले और बाज़पाने हमेशा तो शुशासन, विश्वस नियता और प्यार इन चीजों को लेकर आप जनता के पीच में जाओगे तभी आपकी पार्टी अपने पेड़ों पर खड़ाओं के मजबूती के साथ जनता का साथ दे सकेगी आदर्निय, अतल भीहारी वाजबाई जी, अडवानी जी हो, चायमोधी जी हो इन लोग सब ने सेवा और सुशासन की उपर हम सब को बताया और हम उस पे जोड़ देने का काम किया मैं आपनों को याद दिलाना चाहती हूँ कि चार साल में सुशासन का तो नाम आपनों भूल जाओ, शासन का तो नाम ही निशान ही नहीं है, पूरा शासन ही समापत हो गया आज अगर आप देखेंगे तो मुख्यमंत्री और अब क्या कहोगे उपमुक्यमंत्री कहोगे या पूर्व उपमख्यमंत्री कहोगे या पूर्व प्रदेश अध्ष कहोगे, उनके बीच में बोल चाहली नहीं मंत्री और अफसर एक दूसरे से लड़े जा रहे हैं मंत्री और मंत्री एक दूसरे से लड़ते जा रहे हैं यहाँ प्रधान मंत्री जी हमारे यह कह रहे हैं कि हमारे किसानों की जो आय है उसको हमें सब को दुगना करने की जरूरत है और दूसरी तरफ ये सरकार जो हमारी एक बहुत लाबदायक स्कीम थी वो के मंत्री जल स्वावलम बना योजना उसको बंद करने का काम वैसे तो मैं तो एक का नाम ले रही हूँ वैसे तो कई हमारे स्कीम्स थे भारती जन्ता पार्टी ने पिछले राज के अंदर आपके साम में रखे थे उनको सब को द्वस्त करने का काम इन लोगों ने किया हूँ भारती के परिक्षा पेपर लीक कराप्शन ऐसा ब्रश्टा चार खुले आम किसी को शरम ही नहीं है अपने आपस के जगड़ों के बीच में उनको फुर्सत ही नहीं है यह पता करने को कि जन्ता क्या कर रही है और जन्ता के आजू पोचने के लिए किसको और कप जाने की जरुवत है और बात आज की नहीं है मैं यह आपको याद दिलाना चाहूंगी कि आजादी के बाद से लेकर बैरो सिंग जी की सरकार तक इस कॉंगरेश शासर ने बीमारू प्रदेश के एक श्रेणी में हमारी राजस्तान को ग्रसीटने का काम किया था यह तो आप लोगों ने हम सब को आशिरवत दिया तो हम लोगों ने मिल के जनता को अपना केंदर बिंदू मानते हुए गरीब को अपना केंदर बिंदू मानते हुए जन कल्यांकारी योजना को जमीन पर लाने का काम किया और पिछले सरकार के अंदर बिमारु प्रदेश के दर्जे से अपने सरकार को बाहर निकाल कर अपने प्रदेश को बाहर निकाल कर अग्रणी प्रदेश के पंग्ती में लाकर खड़ा करने का काम किया जिसका हम सब को गर्द है जै जै राजस्तान का नारा गूंजा और राजस्तान के अंदर एक स्वावी मान जागा मैं बारबार यह कहती हूँ कि इतीन चीज हम लोगों के लिए बहुत जरूरी है जंता के बीच में जंता का स्वावी मान जंता के बीच में और प्रदेश के अंदर शान्ती और इन दो चीज़ अगर अपर होते हैं तो आगे चलके प्रदेश की सम्रिद्धी भी इसके साथ चूड़ती है चार सार के अंतर आप लोगों को देखने को मिला अंतर विरोध, मैला और दलिद का अत्याचार, स्लरवाधिक करजा आज अगर आप लोग गिंती करोगे तो मैं आप कोई बता सकती हूँ कि एक-एक व्यक्ति को 6,436 रुपे का करजा वेहन करना पड़ रहा है एक-एक व्यक्ति के उपर है, पेट्रो, डीजल, बिजली, इन सब के भाव बढ़ गए है करोणा के कार के अंदर किस तरीके से लापरवाई के साथ लोगों के साथ तो डील किया गया था दरम परिवर्तन एक भारी हिस्से से चल रहा है और डेवी देवताओं का अपमान ये भी आप लोगों ने अपने प्रदेश के अंदर देखा है इरसीपी को हम लोगों ने शुरू करा उस पर काम करने के बजाए उसको विवात में घुसेड़ने का काम ने किया आराम से इसको चलाने का काम करते धीरे धीरे इसको बढ़ाने का काम करते तो वो एक ऐसी योजना जो जनता का भाग के बदल सकती थी उस यहों जिना को खटाई में डालने का काम आज इन्होंने करके रखा है हम लोगों ने रोजगार, आर्थिक प्रभंदन, चथीज के चथीज कौन को एक साथ निकाल के और उनकी तरक्की करने का काम यह हम लोगों ने बिल्किक किया थो हम लोर्गोने हमारे स्वाभी मान को चमकाने के कोशिश की अशांकी हम अगर होगी किसी प्रदेश में तो वह प्रदेश आगे बढ़ना ही सकता है उर मैं याद दिलाओं आपको गूलों वह प्रदेश है जिसमें बिर्ला जिसमें बांगर जिसमें रुईया, जिसमें मित्र जैसे नाम, आज यहां ही नई पुरी दुनिया के अंदर पहचाने जाते हैं वो भी अपसाय का केंद्र था ये राजस्तार आज सब का भटा बिठा के रखने का काम अगर किसी ने किया है तो वो है कॉंग्रिस हमारे कार्यकर्टा हमारे सामने बैठे हुए हैं मैं हमारे कार्यकर्टा का आभार व्यक्त करना चाहती हूं सबसे पहले तो कि आप लोग सब की मेहनत थी जिस मेहनत की वज़े से 2003 में 120 सीट हम लोग जीत करके आए 2013 में 163 सीट हम लोग जीट करके आए और मैं आपको ये भी कह दूँ कि 2003 के